चर्चा का जो विषय है पुनर्जन्म और आत्महत्या। जी हाँ, और इसका आधार क्या है इस चर्चा का? श्री रामचरितमानस। तो श्री रामचरितमानस के उत्तरकांड पर हम चर्चा कर रहे हैं। उत्तरकांड में बहुत कुछ दार्शनिक विषय हैं, आध्यात्मिक विषय हैं जिनकी चर्चा मिलती है। कई दार्शनिक विषय, कई आध्यात्मिक विषय जो कि उत्तरकांड में चर्चा में लिया गया है गोस्वामी तुलसीदास जी द्वारा, और रामकथा को भी पूर्ण किया गया है। तो रामकथा की पूर्णता उत्तरकांड में जाकर होती है। भगवान राम राजा बन जाते हैं और राजा बनने के बाद सबको उचित पद देते हैं, अतिथियों का सत्कार करते हैं, ऋषि मुनियों का सम्मान करते हैं, यज्ञ करते हैं, और फिर जाकर रामचरितमानस के अनुसार पुत्रों का जन्म होता है। और वो दो पुत्र, उन दो पुत्रों के कैसे गुण होते हैं उसका वर्णन रामचरितमानस में मिलता है। लेकिन दो पुत्रों का जन्म रामचरितमानस के अनुसार अयोध्या में होता है। दो पुत्रों का जन्म रामचरितमानस के अनुसार अयोध्या में ही होता है। और ये अयोध्या में जन्म होना, यह कथा किस प्रकार से है? जिज्ञासु मित्रों, थोड़ा सा व्यवधान बीच में रहा, लेकिन फिर से अब हम अपने इस कार्यक्रम को शुरू कर रहे हैं, चर्चा को, इस लाइव चर्चा को। तो है, जैसा कि आपसे हमने कहा कि यह विषय रामचरितमानस पे आधारित विषय है, पुनर्जन्म। तो चलिए, आज यह विषय आ चुका है। से मनुष्य जीवन बहुत ही महत्वपूर्ण है। कल हमने यह सुना कि मनुष्य जीवन बहुत ही महत्वपूर्ण है। अब ये मनुष्य जीवन निश्चय ही बहुत महत्वपूर्ण है, लेकिन मनुष्य जीवन महत्वपूर्ण, इसके महत्वपूर्ण होने का लाभ हमें कब मिलेगा? जब हम योग के मार्ग पर चलते हैं। जब हम योग के मार्ग पर चलते हैं तो हमारे, हमें महत्वपूर्ण जीवन होने का लाभ प्राप्त होता है। यदि हम योग के मार्ग पर नहीं चलते तो महत्वपूर्ण जीवन का लाभ हमें नहीं मिल पाता फिर, क्योंकि यह मनुष्य जीवन बड़े भाग्य से मिला है। गोस्वामी तुलसीदास जी लिखते हैं कि बड़े भाग मानुष तन पावा, सुर दुर्लभ सब ग्रंथ ही गावा, साधन धाम मोक्ष करी द्वारा, पाई न जेहि परलोक सवारा। मनुष्य जीवन मिला है, बड़े भाग्य से मनुष्य जीवन की प्राप्ति हुई है, लेकिन यह मनुष्य जीवन की प्राप्ति, इसका लाभ कब है? जब मनुष्य योग करेगा। जब वह योगमय जीवन जिएगा तभी इसका लाभ है। अगर योगमय जीवन नहीं जिएगा तो इसका लाभ नहीं है, क्योंकि मनुष्य जीवन इसी योग के लिए मिला है। यह मनुष्य जीवन योग करने के लिए ही प्राप्त हुआ है। चौपाइयों के माध्यम से भी गोस्वामी तुलसीदास जी इस तथ्य को समझा रहे हैं। तो कल के भी चौपाइयों पर हम विचार करेंगे, आज के भी चौपाइयों पर हम विचार करेंगे। तो गोस्वामी तुलसीदास जी लिखते हैं कि बड़े भाग मानुष तन पावा, बड़े भाग मानुष तन पावा, सुर दुर्लभ सद ग्रंथ ही गावा, साधन धाम मोक्ष करे द्वारा, पाई न जही परलोक सवारा। बड़े भाग्य से मनुष्य शरीर मिलता है, सब ग्रंथों ने यही कहा है। और यह शरीर देवताओं को भी दुर्लभ है। यह साधन का धाम और मोक्ष का द्वार है। इसे पाकर भी जिसने परलोक ना बना लिया, सो परत्र दुख पावई, उसको दुख प्राप्त होता है। सो परत्र दुख पावई, सिर धुनि धुनि पछताई, काल ही कर्म ही ईश्वर ही मिथ्या दोष लगाई। वह परलोक में दुख पाता है, सिर पीट पीट कर पछताता है, काल पर, कर्म पर, फिर ईश्वर पर मिथ्या दोष लगाना शुरू कर देता है। यही तन कर फल विषय न भाई, स्वर्ग स्वल्प अंत दुखदाई, नर तनु पाई विषय मह देही, पलटी सुधाते छठ विषलेही। यह जो शरीर है, यह पशुओं की भांति भोगों में लिप्त होने के लिए, विषय भोगों में लिप्त होने के लिए शरीर नहीं है। इस, इस चौपाई का अर्थ है कि यह शरीर इसलिए नहीं है कि यह भोगों में लिप्त हुआ जाए और विषयों में हमेशा लिप्त रहा जाए।
और जो इस बात को नहीं समझता वह मनुष्य शरीर पाकर भी विषयों में मन को लगा देते हैं और वे मूर्ख अमृत को बदलकर विष ले लेते हैं। <coughs> अर्थात जहां अमृत प्राप्त करना चाहिए था उन्हें विष की प्राप्ति होती है, वो अमृत की प्राप्ति नहीं कर पाते, विष की प्राप्ति करते हैं। तो मनुष्य जीवन का बड़ा ही सौभाग्य बताया गया है और मनुष्य तन का बहुत सौभाग्य बताया गया। अगर आपने इस तन को प्राप्त कर कर योग नहीं किया, भक्ति नहीं की, तो आपका क्या हाल होगा? आप कई दुखों को भोगेंगे। और कैसे दुख भोगेंगे? अमृत ना मिलेगा, आपको विष मिलेगा। फिर कहते हैं कि ताहि कबहू भल कहीं न कोई, गुंजा ग्रही परस मणि खोई, आकर चारि लख चौरासी, आकर चारि लक्ष चौरासी, जोनि भ्रमत यह जीव अविनाशी। अर्थात जो पारस मणि को खोकर बदले में घोंघा ले ले, घुंघची ले लेता है, कौड़ियां ले लेता है, उसको कभी कोई भला नहीं कहता, उसे कभी कोई बुद्धिमान नहीं कहता। यह अविनाशी जीव चार खानों और चौरासी लाख योनियों में चक्कर लगाता है। आकर चारी लक्ष चौरासी, चारी लक्ष चौरासी मतलब यहाँ पर आकर चार लक्ष चौरासी मतलब चार मुख्य प्रकार के योनियां होती है, अंडज, स्वेदज, जरायुज और उद्भीज। ठीक, अब इन्हीं में 21-21 लाख की योनियां बनती हैं, जो कि कुल, कुल मिलाकर चौरासी लाख योनियां कही जाती हैं। तो चौरासी लाख योनियां इस प्रकार से जीव इसमें भटकता है, अनेकों योनियों को अनेकों बार, ये तो चौरासी लाख योनियां होती हैं, लेकिन उसका जन्म अनेकों योनियों में कई बार हो सकता है, चौरासी लाख से भी ज़्यादा हो सकता है। यदि उसने मनुष्य जीवन की प्राप्ति पर अगर ध्यान नहीं दिया, मनुष्य जीवन को प्राप्त करके यदि उसने योग नहीं किया, यदि उसने भक्ति नहीं की, यदि उसने नहीं समझा, प्रकृति के विज्ञान को नहीं समझा, स्वयं को नहीं समझा, आत्मज्ञान को प्राप्त नहीं किया, आत्मज्ञान के बिना विमूढ़ रह गया, आत्मज्ञान बिना नर भटके कभी मथुरा कभी काशी, आत्मज्ञान की महिमा कई जगहों पर मिलती है, रामचरितमानस में भी मिलती है। तो आत्मज्ञान की ओर नहीं बढ़ा वो, कभी स्वयं को जानने का कोई प्रयास नहीं किया, कभी योग के प्रति उसकी कोई रुचि नहीं है, और जब योग के प्रति कोई रुचि नहीं है, भक्ति में कोई रुचि नहीं है, तो निश्चय ही वह अपना मनुष्य जीवन व्यर्थ गंवा रहा है और वह अमृत को छोड़कर विष को ही लेगा, पारसमणि को छोड़कर घोंघची अर्थात कौड़ियों को ही धारण करेगा। वो कभी भी सही स्थान पर नहीं पहुंचेगा, उसकी गति सही नहीं होगी और चौरासी लाख योनियों में वो भटकेगा। अर्थात बार बार जन्म लेना, बार बार मृत्यु को प्राप्त होना, आकर चारी लख चौरासी जोनि भ्रमत यह जीव अविनाशी। यह जो जीव है यह अनेक योनियों में भ्रमण करेगा, अनेक योनियों में जाएगा। पुनरपि जन्म पुनरपि मरणम पुनरपि जननी जठरे शयनम इस संसारे खलु दुस्तारे कृपया पाही पार मुरारे। बार बार जन्म लेना, बार बार मृत्यु को प्राप्त होना, बार बार इस संसार में आना, आहार निद्रा भय मैथुन करना और फिर मृत्यु को बीमार होकर रोगी होकर मृत्यु को प्राप्त हो जाना, वृद्ध होकर मृत्यु को प्राप्त हो जाना। और इस प्रकार से इस चक्र में, इस चक्र में जीव भटकता रहेगा। इसी को काल चक्र कहा जाएगा। यही कर्म चक्र है, यही प्रकृति का चक्र है, यही कर्म फल का चक्र है। इसी के लिए कहा गया कि भाई तुम चौरासी लाख योनियों में भटकते रहोगे, बार बार जन्म लोगे और बार बार मृत्यु को प्राप्त होगे, क्योंकि जो इस चक्र से निकलने का मार्ग था वो योग का मार्ग था, वो भक्ति का मार्ग था, तुमने उसे नहीं अपनाया, तुमने उसे नहीं जाना। स्वयं का मार्ग था वो आत्म, आत्मा का मार्ग था, आत्मज्ञान का मार्ग था, तुमने उसे नहीं प्राप्त किया। तो उस आत्मज्ञान के मार्ग को तुम्हें प्राप्त करना चाहिए था, आत्मज्ञान के मार्ग पर तुम्हें बढ़ना चाहिए था, लेकिन तुम उस मार्ग की ओर नहीं बढ़ पाए। और जब नहीं बढ़ पाओगे तो क्या करोगे? अमृत की जगह विष ही हाथ लगेगा, पारसमणि की जगह कौड़ियाँ ही हाथ लगेंगी। ठीक है, पारसमणि तो एक पत्थर है, कौड़ियाँ मतलब कि जो सीपियाँ होती हैं समुद्र के किनारे, जो घोंघची जिसको कहा जा रहा है यहाँ पर अवधि भाषा में, तो वो उस तरह की चीज़ें ही आपको हाथ लगेंगी, ना कि आपको हीरा हाथ लगेगा, कोयला हाथ आपको लगेगा, विष आपके हाथ में लगेगा, और आप बार बार जन्म लोगे और बार बार मरने की प्रक्रिया आपकी चलती रहेगी। और यह जो घटना है, बार बार जन्म लेना और बार बार मरने की जो प्रक्रिया है, यह जो घटना है यह किस प्रकार से है, तो इसकी तुलना गोस्वामी तुलसीदास जी किस चीज, फिर वो कहते हैं कि ऐसा होता क्यों है, जीव बार बार क्यों नहीं मनुष्य जीवन। अब एक और प्रश्न यहाँ पे बनता है जिसका उत्तर गोस्वामी तुलसीदास जी दे रहे हैं कि ऐसा क्यों होता है कि उसे समझ में नहीं आया, ऐसा क्यों होता है कि उस मनुष्य जीवन प्राप्त करने के बाद भी वो योग मार्ग पर जरा सा भी प्रयास नहीं कर पाया, क्योंकि थोड़ा सा भी प्रयास कर ले तो उसकी मुक्ति का साधन बन जाता है। थोड़ा सा भी प्रयास कर ले, थोड़ा सा भी अगर योग मार्ग पर, भक्ति मार्ग पर आगे बढ़ जाए तो उसको सहारा मिल जाता है, सपोर्ट मिल जाता है और कई कर्म कर्म जो हैं उसके खत्म हो जाते हैं और एक कल्याण हो ऐसा कर्म बन जाता है। इसीलिए श्रीमद् भगवत गीता के छठे अध्याय में अर्जुन प्रश्न करता है श्री कृष्ण भगवान से कि हे श्री कृष्ण, आप मुझे बताइए कि जो व्यक्ति जिसका योग पूर्ण नहीं हुआ, जिसका योग पूर्ण नहीं हुआ उसकी मृत्यु हो गई तो उसकी क्या गति होगी, या कोई यदि योग भ्रष्ट हो गया तो उसकी क्या गति होगी।
उसकी क्या गति होगी अगर यदि वो योग भ्रष्ट हो गया तो? योग भ्रष्ट हो गया या फिर मृत्यु हो गई तो क्या गति होगी? तो श्री कृष्ण कहते हैं कि उसने जितना भी योग किया है वो व्यर्थ नहीं जाएगा। वह या तो अपने पुण्य के वशीभूत देवताओं की योनि स्वर्ग आदि योनियों को प्राप्त होकर वह पहले तो सुख का भोग करेगा और फिर अपने योग को पूर्ण करने के लिए धरती के ऊपर पृथ्वी पर मनुष्य योनि में जन्म लेगा और ऐसे परिवार में जन्म लेगा जहां से उसका योग संभव है, जहां से उसकी भक्ति संभव है, जहां से उसकी साधना की पूर्णता संभव है, जहां से मोक्ष संभव हो पाएगा, निर्वाण संभव हो पाएगा। ठीक है, तो ऐसी परिवार में उसका जन्म हो जाता है। तो ये योग करने पर यह फल की प्राप्ति होती है। तो जो योग नहीं करते, जो मनुष्य जीवन को प्राप्त कर कर भी योग नहीं करते, अब यहाँ पर योग करने का अर्थ भी बहुत कुछ लोग ले लेते हैं, हालांकि कई बार हम बताते ही रहते हैं, रिपीट करके बताते हैं, फिर भी बता देते हैं। योग करने का मतलब यहाँ मात्र अपने शरीर को फिट रखना नहीं है, पेट कम करना नहीं है, आंखों की रोशनी बढ़ाना नहीं है। यहाँ पर योग का अर्थ है निर्वाण की प्राप्ति, योग का अर्थ है कैवल्य की प्राप्ति, योग का अर्थ है स्वरूप में अवस्था का बनना, स्वरूप में स्थित हो जाना, अपने स्वरूप को जान लेना, आत्मज्ञान को प्राप्त हो जाना, अपनी चेतना में स्थित हो जाना, ये इसका उद्देश्य है। तो इसीलिए यहाँ पर जो रामचरितमानस में गोस्वामी तुलसीदास जी यहाँ लिख रहे हैं कि योग अगर मनुष्य जीवन को प्राप्त कर कर योग भक्ति नहीं किए तो चौरासी लाख योनियों में तुम्हें भटकना पड़ेगा और फिर तुम्हारे दुख जो है अनंत हो जाएंगे, तुम्हारे दुख अनंत हो जाएंगे, तुम्हारी व्याधियां अनंत हो जाएंगी, तुम्हें अमृत नहीं मिलेगा, तुम्हें विष ही मिलेगा, पारस मणि नहीं मिलेगा, तुम्हें घोंगे ही मिलेगा। तो इसके लिए गोस्वामी तुलसीदास जी बड़ा सुंदर कहते हैं कि फिरत सदा माया कर प्रेरा, काल कर्म स्वभाव गुण घेरा, कबहुक करी करुणा नर देही, देत ईश बिनु हेतु सनेही। माया की प्रेरणा से, माया की प्रेरणा से काल कर्म स्वभाव और गुण से घिरा हुआ, उसके वशीभूत, काल कर्म और गुण के वशीभूत, काल कर्म स्वभाव और गुण के वशीभूत, काल कर्म स्वभाव गुण घेरा, यह सदा ही जीव भटकता रहता है। जीव के भटकने का कारण क्या है? काल, कर्म, स्वभाव और गुण। वास्तव में गुण ही मूल रूप से है, क्योंकि गुण से ही सब सारी चीजें बनती हैं। तीन गुणों से ही ये जो सतोगुण, रजोगुण, तमोगुण, जिसको त्रिगुणी सृष्टि बोलते हैं, इन तीन गुणों से ही काल, कर्म और स्वभाव का भी निश्चय होता है। तो काल, कर्म, स्वभाव और गुण के वशीभूत बिना ही कारण जब उसे मनुष्य जीवन मिलता है, कबहू करी करुणा नरदेही, जब वो इस तरह से भटक रहा होता है, काल, कर्म, स्वभाव और गुण के वशीभूत, फिरत सदा माया करी प्रेरा। माया कर प्रेरा मतलब माया से प्रेरित होकर, माया अर्थात इस प्रकृति से प्रेरित होकर।
फिरत सदा माया करे प्रेरा, इस प्रकृति से प्रेरित होकर, इंस्पायर होकर, ठीक, तो इस प्रकृति के कारण जो यह जो प्रेरणा मिलती है अनेकों कर्म करने की, कर्मों का फल भोगने की, इस प्रकृति से प्रेरित होकर यह जो जीव है भटकता रहता है अपने काल, कर्म, स्वभाव और गुण के वशीभूत। तो इसका पुनरपि जननम पुनरपि मरणम इसका लगा रहता है, बार बार जन्म लेना, बार बार मृत्यु को प्राप्त होना, ये लगा रहेगा। और यही श्री कृष्ण भगवान गीता में कहते हैं कि अंत काले जो जो जैसी भावना रखेगा, यम यम वापी स्मरण भावम त्यस्तन्ते कलेवरम तम तमे वेति कौन्तेय सदा तद्भाव भाविता, सदा तद्भाव भाविता। तो यम यम वापी स्मरण भावम, जो जो जैसे जैसे भाव से स्मरण करते हुए देह का त्याग करता है, वैसे वैसे भाव को ही वो प्राप्त हो जाता है। और बार बार उसका जन्म मरण का चक्र बना ही रहता है, क्योंकि उसने योग नहीं कर पाया। तो मुक्ति का रास्ता उसका स्पष्ट नहीं होता, वो इसी के वशीभूत चलेगा। और यह जो स्थिति है, कर्मों के वशीभूत, काल के वशीभूत, बार बार जन्म लेना और मृत्यु को प्राप्त होना, यह स्थिति कैसी है? तो इस स्थिति के बारे में गोस्वामी जी लिखते हैं। क्या लिखते हैं कि फिरत सदा माया कर प्रेरा, काल कर्म स्वभाव गुण घेरा, कबहू करी करुणा नर देही, देत ईश बिनु हेतु स्नेही। नरतन भाव बारिद कहूँ बेड़ो, सन्मुख मरुत अनुग्रह मेरो। करणधार सतगुरु दृढ़ नावा, दुर्लभ साज सुलभ करी पावा। यह मनुष्य शरीर भव सागर के बेड़े के समान है। मरण दुख हर बार झेला, पुनर्जननी जठर में या सुख दुखों का खेल खेला। पार करना हे अगम संसार सागर विश्व भारी, पाही प्रभु पाही प्रभु अवलंब तुम्ही अब मुरारी। उसकी एक प्रार्थना होती है कि मुझे इस चक्कर से मुक्ति मिले कि बार बार जन्म लेना, बार बार मृत्यु को प्राप्त होना, बार बार जन्म लेना, बार बार मृत्यु को प्राप्त होना और दुख सुखों को भोगना, इस चक्कर से मुझे मुक्ति मिले, मुझे कोई रास्ता मिले जिससे कि मैं बाहर निकल जाऊं, मुझे कोई रास्ता मिले जिससे कि मैं बाहर निकल जाऊं। और जब उसकी ऐसी प्रार्थना होती है तो फिर उसे उस पर कृपा होती है और उसे नरदेह मिलता है। लेकिन नरदेह यह बेड़े के समान है। नरदेह बेड़े मतलब नाव के समान। नर तन भव बारिद कहूँ बेड़ो, सन्मुख मरुत अनुग्रह मेरो। यदि मनुष्य जीवन मिला है तो यह जहाज है, बेड़ा है, और उसमें अगर अनुकूल व्यवस्थाएं आपको मिल गई हैं, परिवार अच्छा मिल गया है, धन धान्य भी प्रचुर है, तो फिर यह अनुकूल वायु है। इतना होने पर भी सदगुरु कर्णधार सतगुरु दृढ़नावा, जो इस भवसागर से पार लगाने वाला है वो गुरु ही है, जो आपको ऐसी प्रेरणा देगा, जो आपको सही रास्ता बतलाएगा, सही मार्ग बतलाएगा कि संसार में रहते हुए, अपने गृहस्थ जीवन में रहते हुए, संसार में रहते हुए किस तरह का अभ्यास शुरू करें जिससे कि इस भव सागर से मुक्ति हो जाए। किस तरह का अभ्यास शुरू करें जिससे कि इस भव सागर से मुक्ति हो जाए, तो वो गुरु ही बताएगा। तो कर्णधार सतगुरु दृढ़नावा, दुर्लभ साज सुलभ करी पावा। फिर जो दुर्लभ है, फिर जो दुर्लभ है वो भी सुलभ हो जाएगा। जो दुर्लभ है उसकी सुलभता फिर आ जाएगी, तो वो भी सुलभ हो जाएगा। तो दुर्लभ को सुलभ करने का ये तरीका है, ठीक। दुर्लभ को सुलभ करने का तरीका कि ये सदगुरु प्राप्ति से दुर्लभ भी सुलभ हो जाया करते हैं। तो हमें दुर्लभ को सुलभ अगर करना है तो फिर कोई बस एक गाइड जो हमें, जो खुद थोड़ा जानता है और हमें रास्ता दे दे। तो इस प्रकार से गोस्वामी जी यहाँ पर रहते कि दुर्लभ साज सुलभ करी पावा, जो दुर्लभ है, दुर्लभ क्या है? दुर्लभ उन्होंने बता दिया, पहले ही बता दिया। दुर्लभ क्या है? पारसमणि दुर्लभ है ना, अमृत दुर्लभ है, क्योंकि जो इस मनुष्य जीवन के महत्व को नहीं समझता वो अमृत को छोड़कर विष को, वो पारसमणि को छोड़कर कौड़ियों को धारण करता है, हीरों को छोड़कर कौड़ियाँ ही लेता है और अपना नुकसान कराता है, फिर सिर पटक पटक के रोता भी है और ईश्वर को दोष लगाता है कि ईश्वर ने मेरे साथ ऐसा क्यों कर दिया। काल कर्म को दोष लगाता है कि समय ही खराब चल रहा है, सही समय पर उसने सही काम नहीं किया। तो जो मनुष्य जीवन के महत्व को नहीं समझता, योग भक्ति नहीं करता, वो फिर इसी प्रकार से भटकता है। फिरत सदा माया करी प्रेरा, माया के प्रेरित होकर, माया से प्रेरित होकर जीव भटकता है। एक शरीर को छोड़ना, दूसरे शरीर को धारण करना। वासान से जलनानी यथा विहाय नवानी दिहानी नरोपरानी, कि जिस प्रकार से हम अपने पुराने वस्त्रों का त्याग कर कर नूतन वस्त्र धारण करते हैं, वैसे ही हम पुराने शरीर को छोड़कर नया शरीर धारण कर लेते हैं। श्री कृष्ण भगवान श्रीमद् भगवद गीता दूसरे अध्याय में ऐसी चर्चाएं कर रहे हैं। तो इस प्रकार की चर्चा वहां पे मिल रही है, आ रही है। तो यह जो चर्चा है यह किस उद्देश्य से है, तो यही बात समझने के लिए है। पुनर्जन्म का विषय। तो इस इस तरह से पुनर्जन्म होता रहता है, जैसी जैसी भावनाएं होती हैं, जैसी जैसी माया होती है, वैसा वैसा जन्म भी होता रहता है। लेकिन यदि किसी ने योग कर लिया, योग कर लिया, जिसने थोड़ा सा मुक्ति का साधन निकाल लिया, मुक्ति का साधन जिसने निकाल लिया, तो वो व्यक्ति संसार में बेहतर तरीके से रहते हुए भी वो अपने मुक्ति का मार्ग ढूंढ लेता है और वो अपना कल्याण करता है। तो और साथ में अगर उसे गुरु की कृपा मिल जाए दुर्लभ साज सुलभ करी पावा, नरतन भव बारिद कहु बेरो, सनमुख मरुत अनुग्रह मेरो, कर्णधार सतगुरु दृढ़नावा, दुर्लभ साज सुलभ करी पावा। तो जो दुर्लभ था, वो अमृत जो दुर्लभ था, वो पारसमणि जो दुर्लभ था, उसकी प्राप्ति आपको हो जाएगी। और यदि यह सब नहीं हुआ तो फिर क्या होगा? तो गोस्वामी तुलसीदास जी बड़ा लिखते हैं कि यदि यह सब नहीं कर पाए तो क्या होगा? जो न तरे भव सागर नर समाज असपाई, सुकृत निंदक मंदमती आत्महन गति जाई। जो मनुष्य ऐसे साधन को पाकर, मतलब मनुष्य जीवन को भी पाकर योग नहीं कर रहा, आत्मज्ञान की ओर आगे नहीं बढ़ रहा, वह कृतघ्न और मंदबुद्धि है और आत्महत्या करने वाले की गति प्राप्त होता है। मतलब यह आत्महत्या करने के बराबर है। मनुष्य जीवन को प्राप्त कर कर योग मार्ग को प्राप्त न होना, आत्मज्ञान के मार्ग को प्राप्त न होना, क्योंकि आत्मज्ञान का अनुसंधान ही भक्ति है, आत्मा का अनुसंधान ही भक्ति है, योग का अनुसंधान या योग की साधना ही भक्ति है। तो जब तक वह आत्मज्ञान का अनुसंधान नहीं करता, इस मनुष्य जीवन को प्राप्त कर कर, आफ्टर हैविंग ह्यूमन बॉडी, इसको होने के बाद भी जरा सा भी प्रयास, किसी तरह का कोई प्रयास, कोई कोशिश नहीं कि वो आत्मज्ञान को प्राप्त हो, वह मूल चेतना को प्राप्त हो, नहीं प्रयास करता, तो उसका जो जीवन है, और मात्र अपने आप को भोग मार्ग में ही रखता है, पशुओं के समान भोगों को भोगता है, खूब खाओ, खूब घूमो, खूब पहनो, इस तरह से जब वो जीवन जीता है और सारा लक्ष्य संसार में लगा देता है, संसार के जो वर्ल्डली एम्बिशंस हैं, जो वर्ल्डली लस्ट हैं, मात्र उन उन्हीं में लिप्त रहना, उन्हीं में लिपटे हुए रहना, लंपट रहना, जब ऐसी स्थिति को जीव प्राप्त कर जाता है तो उसका जीवन ऐसे है जैसे वो आत्महत्या कर रहा है। आत्महत्या कर रहा हो वैसा ही वो जीवन जी रहा है। गोस्वामी तुलसीदास जी लिख रहे हैं, उसका जीवन आत्महत्या करने के बराबर है। जिस व्यक्ति की आत्महत्या करने से जो गति होती है वही गति उसकी भी हो जाएगी। आत्महत्या करने से जो गति जीव की होती है वही गति उसकी भी हो जाएगी। तो प्रश्न ये उठता है कि आत्महत्या करने से तुलना क्यों की जा रही है? यदि कोई व्यक्ति आजीवन योग मार्ग पर, भक्ति मार्ग पर जरा सा भी प्रयास नहीं करता, कोई प्रयास नहीं करता कि उसकी, उसे आत्मज्ञान हो, उसको मुक्ति प्राप्त हो, थोड़ा सा भी प्रयास नहीं, तो वो आत्महत्या ही कर रहा है। गोस्वामी तुलसीदास जी बहुत गहरी बात यहाँ पे लिख रहे हैं। वह ही इज कमिटिंग सुसाइड.
वो सुसाइड ही कमिट कर रहा है यदि वह इस मनुष्य जीवन, after having this human body, इस मनुष्य जीवन को प्राप्त करके जरा सा भी प्रयास, लिटिल बिट, कोई कोशिश नहीं, थोड़ा सा भी प्रयास नहीं, कोई प्रैक्टिस नहीं, एक कदम भी आगे नहीं बढ़ाता इस योग मार्ग पर, भक्ति मार्ग पर, तो वो आत्महत्या ही कर रहा है, ऐसा समझना चाहिए। तो यहां पर ये गोस्वामी तुलसीदास जी पते की बात एक लिखते हैं कि जो परलक जो नर तरे भव सागर नर समाज असपाई, सुकृत निंदक मंदमती आत्महन गति जाई। जो मनुष्य नर तन को प्राप्त करके भी भवसागर से ना कोई तरने का प्रयास करे, वह कृतघ्न और मंदबुद्धि है और आत्महत्या करने वाले की गति को ही प्राप्त होता है। जिस जो दंड आत्महत्या करने वाले व्यक्ति को मिलेगा वो उसको मिलेगा, वो उसको मिलेगा। तो अब ये आत्महत्या क्या है? अपने आप को नष्ट कर देना। कैसे नष्ट कर देना? संसारिक मोह माया के वशीभूत अपने आप को नष्ट कर देना, संसारिक मान सम्मान में लिप्त होकर अपने आप को नष्ट कर देना। और जब कोई जीव अपने आप को इस प्रकार से नष्ट करता है, जब कोई मनुष्य इस प्रकार से अपने आप को नष्ट करता है, आत्महत्या उसको कहते हैं, तो वह निश्चय ही, क्योंकि वह संसारिक चीज़ों के प्रति कुछ ज़्यादा ही आकर्षित था और उसे नहीं मिल पाई। यही तो होता है, नहीं मिल पाई, शायद उसे उतना मान सम्मान जीवन में नहीं मिला, शायद वो फेलुअर हो गया। आप हर साल आप देख लीजिए, प्रत्येक वर्ष प्रत्येक वर्ष आप हमारे देश में, भारत में आप न्यूज़पेपर उठाया कीजिए और उस समय उठाया कीजिए जब दसवीं के रिजल्ट आते हैं, जब बारहवीं के रिजल्ट आते हैं। आप आगे की छोड़ दीजिए कि आईएएस का रिजल्ट आता है तो उसके बाद क्या होता है, लेकिन जब दसवीं बारहवीं के रिजल्ट आते हैं तो आप लोकल न्यूज़पेपर को आप कभी भी नेशनल न्यूज़ में ये खबर नहीं पाओगी पाएंगे आप, जबकि होनी चाहिए। जो नेशनल न्यूज़ मीडिया है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, उनमें आप कभी ये न्यूज़ नहीं पाएंगे, लेकिन लोकल न्यूज़पेपर में आपको खबरें मिलेंगी। क्या खबरें मिलेंगी? जब भी दसवीं और बारहवीं का रिजल्ट आता है तो बहुत सारे युवा आत्महत्या करते हैं, फेल हो गए, फेल हो गए इसलिए आत्महत्या कर लेते हैं। और कई कारण हैं उनके आत्महत्या करने का। तो फेल हो गए, अरे हम तो फेल हो गए, हमारा साल, अरे साल ही तो बर्बाद हुआ है, जीवन में ना जाने कितने साल होते हैं। और बर्बाद कैसे? जब कुछ ना कुछ तो करने और सीखने को मिलता ही है तो बर्बाद भी नहीं होता। लेकिन आत्महत्या कर लेते हैं तो क्यों आत्महत्या? एक माया के वशीभूत, एक सांसारिक महत्वाकांक्षा के वशीभूत, जो उनके दिमाग में शायद उनके समाज ने भर दी है, उनके माता पिता ने भर दी है, और उसके वशीभूत, उस धारणा के वशीभूत वो आत्महत्या कर लेते हैं। और आत्महत्या का परिणाम उनका चक्कर तो लगा ही रहना होना चाहिए था कि इस मनुष्य जीवन का लाभ उठाएं।
और ध्यान योग के मार्ग पर चलें, योग साधना करें, भक्ति करें और अपने आप को मुक्त करें, आत्मज्ञान को प्राप्त हो जाएं, कैवल्य ज्ञान को प्राप्त हो जाएं। लेकिन ये सभी बातों पर ध्यान ना देकर मात्र सांसारिक उपलब्धि के वशीभूत आत्महत्या लोग कर लेते हैं। तो अब आत्म सांसारिक उपलब्धि के हेतु ना होने पर आत्महत्या कर लेते हैं और कई बार बहुत परिपक्व लोग कर लेते हैं। कई बार फिल्म स्टार जो करोड़ों लाखों अरबों रुपए कमा चुके हैं और कई बार आईएएस अधिकारी जैसे लोग भी आत्महत्या कर लेते हैं, जो पढ़ लिख कर अपनी मेहनत से और आईएएस बनकर बहुत ऊंचे पदवी पर जाते हैं, धन भी कमाते हैं, सम्मान भी कमाते हैं, लेकिन फिर भी आत्महत्या कर लेते हैं। क्योंकि कहीं ना कहीं जीवन का मर्म समझ में नहीं आया, कहीं ना कहीं जीवन का सही अर्थ समझ में नहीं आया। समस्या यहीं पर है, कहीं ना कहीं जीवन का मर्म या जीवन का सही अर्थ नहीं समझ में आया अभी तक, यही समस्या। और जब तक ये समस्या है तब तक ये घटनाएं होती रहेंगी आत्महत्या करने वाली। लेकिन यहाँ गोस्वामी तुलसीदास जी कह रहे हैं कि इस तरह से जो अपने आप को आत्महत्या कर लेता है, कोई पॉइजन खाकर, कोई छत से कूदकर, कोई नदी में कूदकर, कोई ट्रेन से कटके, ऐसी कई खबरें सुनने को मिलती हैं। और खासकर जब रिजल्ट्स आते हैं उस समय ज़्यादा ऐसी खबरें होती हैं, ज़्यादा खबरें होती हैं। पिछले दो सालों में जितने लोग कोरोना से नहीं मरे होंगे उससे ज़्यादा संख्या में लोग, ये एक रिकॉर्ड है। इस पर भी मैं पहले 2020 में जब ये कोरोना काल शुरू हुआ था तब भी मैंने इस पर वीडियो किया था और बताया था कि जितना कोरोना से लोग नहीं मरे हमारे देश में एक साल के अंदर, उससे अधिक लोग आत्महत्या करके मर चुके हैं। यह भी एक वर्ल्ड वाइड पैंडेमिक पैंडेमिक है जिसकी लोग चर्चा नहीं करते हैं। और इसका समाधान क्या है? अपने लाइफ स्टैंडर्ड को राइज करना। लेकिन लाइफ स्टैंडर्ड क्या है? अच्छे कपड़े, अच्छा मकान, अच्छी गाड़ी, क्या है लाइफ स्टैंडर्ड? जी नहीं, अच्छी सोच, अच्छे विचार, जीवन जीने का तरीका। यही तो समस्या है कि हमारा जो एजुकेशन सिस्टम है, वर्ल्ड वाइड एजुकेशन सिस्टम है, वो आपको नौकरी करना सिखाता है, वो आपको स्लेव बनना सिखाता है। क्योंकि राजाओं को, पॉलिटिकल लोगों को ऐसे लोग चाहिए जो स्लेव माइंडेड हो, जो गुलाम बनने के आदी हों। और इसी उद्देश्य से धर्म का प्रचार भी होता है। सत्य पूछो तो धर्म का प्रचार भी इसी उद्देश्य से किया जाता है ताकि लोगों को फॉलोअर बनाकर उन्हें बहुत अधिक संख्या में ब्लाइंड फेद देकर उन्हें गुलाम बनाया जा सके। आप जितने भी मजहबी अभियान देख रहे हो, आतंक देख रहे हो, एक तरह का अभियान है जिसका सहारा आतंक है।
आतंक को सहारा बनाकर जो मजहबी अभियान चलता है कि भाई बदलो, अपने मजहब में ले आओ लोगों को, तभी तो इन पे शासन होगा, फिर हम अपने इस किताब के नाम पर लोगों पे शासन करेंगे, रूल करेंगे। अब सनातन धर्म में कोई एक किताब तो है नहीं, अनेकों किताबें हैं, अनेकों ग्रंथ हैं, अनेकों शास्त्र हैं। तो किसी व्यक्ति पर शासन करना भी यहाँ आसान काम नहीं है कि हमारी बात मान लो। लेकिन वह जो जहां पर एक किताब वाली बात है कि हमारी तो एक किताब है, हमारा तो एक ही ऊपर वाला है, सच पूछो तो ये कोई बुद्धिजीविता नहीं है या और भी बड़ी मूर्खता हो। इसलिए मैं तो रिपीट करके कई बार कहता रहता हूं, ये और भी बड़ी मूर्खता हो जाती है। और इस एक परमात्मा को मानने वालों ने जितना संसार को नुकसान पहुंचाया है, जितने इन्होंने खून खून बहाए हैं, जितने इन्होंने रक्तपात किए हैं, जो किसी एक ताकत को मानते हैं, आसमानी ताकत को, हेवनली गॉड, इन्होंने जितनी खून और रक्तपात किया है शायद कभी किसी ने नहीं किया होगा। तो ये बहुत बड़ी मूर्खता भी प्रमाणित होती है और मूर्खता ही है वास्तव में। तो इसीलिए ये जो तरीका है वास्तव में लोगों को गुलाम बनाने का तरीका है। और हमारा जो एजुकेशन सिस्टम है वो पूरी तरह से कुछ वैसा ही है। वो कभी आर्ट ऑफ लाइफ नहीं सिखाता, जीवन के सूत्र नहीं समझाता। यदि बारहवीं कक्षा में जीवन के सूत्र लोगों को समझाए जाए तो उन युवाओं के अंदर थोड़ा धैर्य आएगा, थोड़ी प्रतीक्षा करेंगे। सबका समय होता है अपना अपना। कई बार लोग जो है उम्र होने पर उन्हें बहुत बड़ी सफलता मिलती है। ऐसे देखा गया है कि बहुत सारे लोग हुए जो अपने स्कूल के जीवन में, स्कूल टाइम में बहुत ही बैक बेंचर थे, वो वीक स्टूडेंट थे, वो लोग पढ़ाई लिखाई में अच्छे नहीं थे, लेकिन उम्र बढ़ी, वो जब पैंतीस चालीस या ओल्ड एज होने पर भी उन्होंने कुछ ऐसा करके दिखा दिया अपने अनुभव से, अपने ज्ञान से, जो अद्भुत हुआ करता था, असामान्य हुआ करता था, जो सहज नहीं था, आसान नहीं था, उन्होंने वो करके दिखा दिया और उनको वैसी सफलता भी मिल जाती मिल जाती है। इसलिए जिज्ञासुओं, शिक्षा व्यवस्था इतना गड़बड़ है, इसलिए छात्रों के द्वारा हमारे देश में भारी संख्या में आत्महत्या होती है। हर बड़े शहर में, देश में जितनी राजधानियां हैं, जितने राज्य हैं और जितनी राजधानियां हैं, उन सब के न्यूज़पेपर आप पढ़िए, लोकल न्यूज़पेपर। जब दसवीं के एग्ज़ाम्स के रिजल्ट्स आते हैं, जब बारहवीं के एग्ज़ाम्स के रिजल्ट्स आते हैं, आप पढ़िए न्यूज़पेपर, उस समय आपको ज़रूर हर शहर में दो, तीन, चार, आप बड़े शहरों में, दिल्ली, मुंबई जैसे शहरों में आपको और अधिक संख्या में आत्महत्या करने वाले युवाओं की खबरें मिलेंगी।
और पूरे कंट्री का अगर आप जोड़ देंगे तो हो सकता है कि तीन चार सौ या पाँच सौ युवाओं ने तुरंत एक दो दिन के अंदर ही आत्महत्या कर ली। ऐसी सूचना आपको मिलेगी। तो इसीलिए मनुष्य जीवन बड़े भाग्य से मिला है। मनुष्य जीवन जी प्राप्त कर कर इसको जीना कैसे चाहिए था, कल भी हमने इसी विषय पर चर्चा किया था। मनुष्य भोग और पशु भोग में क्या अंतर है? पशुओं की तरह अगर मनुष्य भोगों को भोगेगा तो निश्चय ही अपना भयानक पतन कर लेगा। भोग तो है, लेकिन शिक्षित होकर, संस्कारित होकर, सुसंस्कृत होकर ही भोगों को भोगना चाहिए, विवेक और ज्ञान के साथ समझकर, नहीं तो अपना पतन होना निश्चय होता है। और पतन क्या, शरीर का पतन, मन का पतन, सब होता है फिर। तो हमें यही सब समझना है, इन्हीं सब बातों को स्पष्ट कर लेना है, तो निश्चय ही हम एक सही रास्ते पर हम चल पाएंगे, और नहीं तो आत्महत्या हम कर ही रहे हैं। वो तो आपने सुना कि जीवन से दुखी होकर किसी ने आत्महत्या कर ली, नकारात्मक विचारों से परेशान होकर आत्महत्या कर ली, डिप्रेशन में चला गया, असफलता मिली, उसे लगेगा लगा कि जीवन में मैं कुछ कर ही नहीं पाऊंगा, और उसने आत्महत्या कर ली। किसी के रिश्ते नाते खराब हो गए, शादी ब्याह खराब हो गया, तो उसने आत्महत्या कर ली। तो ये ये समस्याएं बनती रहती हैं, इस तरह की समस्याएं आती रहती हैं। तो वो तो एक आत्महत्या है, लेकिन गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं कि इस नरतन को प्राप्त करने के बाद भी, इस मनुष्य जीवन को प्राप्त करने के बाद भी, जो न तरे भव सागर नर समाज असपाई, नर समाज को, मानव जीवन को प्राप्त कर कर, मानव समाज, मानव शरीर को प्राप्त कर कर भी जो योग मार्ग पर नहीं चला, सुकृत निंदक मंदमती, वह अत्यंत कृतघ्न और मंदमती है, आत्महन गति जाई, वह आत्महत्या ही कर रहा है, वह आत्महत्या ही कर रहा है। जो योग के मार्ग पर नहीं चल रहा, जो भक्ति के मार्ग पर नहीं चल रहा है, अपने आत्मज्ञान के अनुसंधान में नहीं लगा है, योग अनुस के अभ्यास में नहीं लगा हुआ है, जो स्वयं को जानने के पीछे नहीं पड़ा हुआ है, जीवन रहस्य को नहीं समझ रहा है और अपनी आत्मा तक पहुंचने का कोई प्रयास नहीं कर रहा है, अपनी आत्मा को जानने का, सर्वव्यापी तत्व को जानने का कोई प्रयास नहीं कर रहा है, वो आत्महत्या ही कर रहा है। इस मनुष्य जीवन को प्राप्त करके भी जो नहीं कर रहा है वो आत्महत्या ही कर रहा है। तो आप भी विचार कीजिए, कहीं आप आत्महत्या तो नहीं कर रहे हैं। सोचिए, कहीं आपके द्वारा आत्महत्या जैसा घृणित कर्म तो नहीं हो रहा है। विचार कीजिए इस बात पर। अगर आप आत्महत्या कर रहे हैं तो रुक जाइए। अब आत्महत्या, कौन सी आत्महत्या ये भी समझ लीजिए। जरूरी नहीं कि फांसी लगाएगा, पंखे से अपने आप को टांगेगा, या ऊंची मंजिल से गिर जाएगा दसवीं मंजिल से, या नदी में कूद जाएगा, या पॉइजन खा लेगा, या अपने आप को गन शूट कर लेगा। जी नहीं, यदि आप योग मार्ग पर नहीं चल रहे, यदि आप भक्ति मार्ग पर नहीं चल रहे हैं, इस मनुष्य जीवन को प्राप्त करने के बाद।
किसी मार्गदर्शक का सहारा नहीं ले रहे हैं, उसके बताए हुए मार्ग पर, शास्त्र सम्मत योग मार्ग पर आप नहीं चल रहे हैं, तो आप आत्महत्या ही कर रहे हैं, ऐसा समझ लीजिए। You are just like committing suicide. Your life जो है वो आत्महत्या करने के बराबर ही लगभग हो जा रहा है, तो आप आत्महत्या ही कर रहे हैं। तो हमें यह बात समझ लेना चाहिए, क्योंकि तब इसीलिए इसको आत्महत्या से इसकी तुलना कर दी गई कि उनको वही गति प्राप्त होगी जो आत्महत्या करने वालों को होती है। आत्महन, आत्महन करने वाले को आत्महन लिखा है आत्महत्या की जगह। तो आत्महत्या करने वालों को जो गति होती है वही गति आपको प्राप्त हो जाएगी। आपने इस बात पर विचार करना चाहिए और आपको आत्महत्या नहीं करनी चाहिए। अनजाने में कई लोग आत्महत्या किए जा रहे हैं, अनजाने में ही उनकी आत्महत्या है। एक होती है जानबूझकर और एक होती है अनजाने में। तो अनजाने में बहुत सारे लोग आत्महत्या किए ही जा रहे हैं, तो उसके लिए रुकना चाहिए और हमें समझना चाहिए और योग मार्गी निश्चय रूप से हमें बन जाना चाहिए। हम बन जाते हैं तो हमारी समस्याओं का समाधान हो पाएगा, नहीं तो नहीं हो पाएगा। नहीं तो बहुत सारी समस्याएं हैं, बहुत सारी बाधाएं बनी ही रहेंगी। इसलिए इस जीवन को बेहतर बनाने के हमें तरीके सीखने चाहिए। अगर हमने सही से जीवन को बेहतर बनाया और सही शिक्षा युवाओं को सही समय पर मिल गई, सही शिक्षा युवाओं को सही समय पर मिल गई, तो वो निश्चय ही बहुत बड़ा काम वो कर पाएंगे और अपने जीवन को सही ढंग से जिएंगे और कभी आत्महत्या जैसे कुकर्म वो नहीं करेंगे। तो जिज्ञासुओं, हमें इन्हीं सब बातों पर, इस विषय पर विचार करना चाहिए और इन्हीं सब बातों को समझकर हमें चलना चाहिए। ठीक है, तो चलिए आपके कमेंट्स भी देख लेते हैं। बीच में डिस्कनेक्शन हो गया था, जिससे कि कमेंट चैट जो था वो डिस्कनेक्ट हो गया था, तो सभी लोगों का कमेंट्स नहीं आ पाएंगे मेरे पास। कुछ लोगों के जिन्होंने पहले शुरू में किया था उन्हीं लोगों के हैं, उनका मैं पढ़ता हूँ। तो खिम सुनार जी, बहुत अभिनंदन है। नवज्योति नाथ जी, घनश्याम सारोदे, कमलेश खैरनर, राजू पाल, उषा श्रीवास्तव जी, बिस लाल बहादुर सिंह जी, गोविंद प्रसाद नीमा, विंदेश्वरी मिश्रा, रमेश पेशवानी जी, भरत छबलानी जी, नवज्योति नाथ जी, अजीत अपराजित, जय सचिदानंद, बबीता धीमान, रूपलाल विश्वकर्मा, श्वेता राय सिन्हा, सविता नायक, विनोद कुमार सूद, जलाराम राय का सबका बहुत बहुत अभिनंदन है। सबका बहुत बहुत स्वागत है, अभिनंदन है Divya Srijan चैनल में। कल फिर हम इस चर्चा को आगे बढ़ाएंगे। आज भी बहुत गंभीर चर्चा थी ये आत्महत्या और पुनर्जन्म के ऊपर। तो हम भी बार बार जन्म लेना, बार बार ये आत्महत्या के बराबर है ऐसा होना।
इसीलिए हमें इसके मर्म को समझना है। हाँ, एक प्रश्न और मुझे ध्यान आ रहा है, किसी जिज्ञासु ने पूछा था मुझ पर Whatsapp मैसेज करके, मुझे प्रश्न किया था कि आत्महत्या करने वाले भी अपना देह त्यागते हैं और योग मार्ग से योगी भी अपना देहपात कर देते हैं, देह को छोड़ देते हैं, लेकिन वो योग मार्ग से छोड़ते हैं और अपनी मर्जी से छोड़ते हैं। आत्महत्या करने वाले भी अपनी मर्जी से छोड़ते हैं, आत्महत्या करने वाले भी अपनी मर्जी से ही देह का त्याग करते हैं, और जो योगी है वह भी अपनी इच्छा से, उसे कोई मार नहीं सकता, ना बीमारी मार सकती है ना कोई व्यक्ति मार सकता है। तो योगी जो सिद्ध योगी है वो भी अपनी इच्छा से देह का त्याग करता है। तो अब ये बताइए कि आत्महत्या करना और योगियों का देह त्याग करने में क्या अंतर है? एक ही जैसा लग रहा है ये तो। योगियों ने आत्महत्या कर दी और इस तरह से देह त्याग कर दिया, और जो संसार में व्यक्ति नाराज होकर दुखी होकर आत्महत्या कर रहा है वो भी तो देह त्याग कर रहा है, वो भी तो देह त्याग कर रहा है। तो उस, उसका और इसमें अंतर क्या है? बहुत बड़ा अंतर। वह एक शुद्ध चेतना को प्राप्त हो चुका है, तब उसने देह त्याग किया है, और वो देह अपने आप ही चला गया, उसके लिए देह रहना ना रहना पहले ही बराबर हो चुका है। तो उसने जो इस मनुष्य जीवन का लक्ष्य था उसे प्राप्त कर लिया है। वह योगी जो योग मार्ग से स्थूल देह की तरह का त्याग कर रहा है, इस मनुष्य जीवन को प्राप्त करने का जो उद्देश्य था, इस मनुष्य जीवन को प्राप्त करने का जो लक्ष्य था, उसने पूरा कर लिया है, तब देह का त्याग किया है। लेकिन एक दूसरा मनुष्य जो संसारिक उपलब्धि ना होने के कारण, संसार में असफलता मिलने के कारण, रिश्ते नातों में असफलता मिलने के कारण, रिश्ते नातों में से परेशान होकर उसने आत्महत्या कर ली। तो लगभग ये चीज किसके लिए था? संसार के लिए ही था ना। यहाँ पर तो अनासक्त भाव नहीं है, और योगी जो देहपात करते हैं वो अनासक्त भाव से करते हैं, उनका योग पूर्ण हो रहा है। तो बहुत भारी अंतर हो जाता है इस प्रकार के आत्महत्या में। योगियों का का देहपात करना, उसे हम आत्महत्या नहीं कह सकते, क्योंकि उसमें तो आत्मा की उपलब्धि हो रही है, आत्मस्थिति बन रही है, तो उसकी तुलना आत्महत्या से नहीं की जा सकती है। इस बात को समझ लेना है। तो उसकी तुलना आप कभी आत्महत्या से ना करें तो बेहतर होगा। तो ये चीज़ है। और योगी लक्ष्य पूर्ण कर चुके हैं मनुष्य जीवन का, तो वो देह त्याग देते हैं। और इन्होंने कुछ नहीं किया, अभी जीवन का लक्ष्य नहीं प्राप्त किया हुआ, लेकिन सांसारिक दुखों से दुखी होकर आत्महत्या कर रहे हैं, वो बहुत गलत बात है। और जो योग नहीं कर रहा, गोस्वामी जी कहते हैं, जो ना इस नर तन को प्राप्त कर कर, इस मनुष्य जीवन को प्राप्त कर कर जो भक्ति नहीं कर रहा, योग नहीं कर रहा, वो व्यक्ति जो मनुष्य जीवन को प्राप्त कर कर भी भक्ति योग नहीं कर रहा है, वो भी आत्महत्या कर रहा है।
वो भी आत्महत्या कर रहा है। तो ये अंतर हमें समझ लेना है, योगी का देहपात करना और ऐसे एक साधारण व्यक्ति का आत्महत्या कर लेना। तो इससे हमें बचना है, ऐसी सोच नहीं रखनी है और योग मार्ग पर चलना है। अच्छा समय सबके जीवन में आता है, समय लगता है लेकिन आता जरूर है। ठीक है, चलिए तो इसी के साथ हम विचारों को विराम देंगे। धैर्य रखें और आत्महत्या जैसा कदम कभी ना उठाएं। योग साधना करें, अपने योग बल से कैवल्य की प्राप्ति करें और अपना देह त्याग दें, तो वो एक सही क्रिया है, वो कल्याण हो गया। अब आप चक्कर में नहीं हैं, आप चक्कर से बाहर निकल चुके। तो ये मनुष्य जीवन चक्कर से बाहर निकलना, कौन सा चक्कर? चौरासी के चक्कर से बाहर निकलने का ही साधन है मनुष्य जीवन। अगर इसके लिए भी कोई प्रयोजन नहीं किया, कोई व्यवस्था नहीं की, तो वो आत्महत्या के बराबर है। तो इसी के साथ विराम देते हैं, कल फिर मिलते हैं लाइव दूसरों को समझाने का प्रयास करें। तो चलिए इसी के साथ यहाँ विराम, विचारों को विराम देते हैं। बहुत बहुत आभार आप सभी का।